Hello everyone, I welcome you all to Gk Ocean YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं maths से रिलेटेड कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट सिक्स क्वेश्चन जो कि आपके आने वाले एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। एक क्वेश्चन मैं आपसे पूछूंगी होमवर्क के रूप में, आपको इसका आंसर कमेंट सेक्शन में देना होगा। तो चलिए हम लोग अपना आज का डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। maths के और वीडियोस चैनल पर ऑलरेडी अपलोडेड है, उनकी प्लेलिस्ट भी बनी हुई है। तो पहला क्वेश्चन है, जैसा कि आप देख रहे हैं, देखिए आज बहुत ही बेसिक क्वेश्चन को डिस्कस किया जाएगा, ठीक है। तो एक पात्र के तीन बटा सात भाग को भरने में एक मिनट लगता है, तो पूरे पात्र को भरने में कितना मिनट लगेगा? क्वेश्चन फिर से पढ़िए ध्यान से। एक पात्र के थ्री बाई सेवन, ठीक है, तीन बटे सेवन भाग को भरने में एक मिनट लगता है, तो पूरे पात्र को भरने में कितना समय लगेगा? बहुत ही इजी क्वेश्चन है, कितना मिनट लगेगा। सबसे पहले देखिए क्वेश्चन में कह रहा है कि एक मिनट में पात्र का भरा गया भाग कितना है। एक मिनट में भरा गया पार्ट कितना है, थ्री बाय सेवन। इस तरह का क्वेश्चन आए तो आपको क्या करना होगा, तो पूरे पात्र में, पूरे पात्र को भरने में कितना मिनट लगेगा, बहुत ही सिंपल है। तो पूरे पात्र को भरने में लगेगा one upon three by seven, यानी कि सेवन बाय थ्री, ठीक है। इस तरह का ये क्वेश्चन है, बहुत ही सिंपल था, तो ये हो जाएगा सेवन बाई थ्री। सिंपल सा क्वेश्चन है। अगर आपको ऐसे ही करना है, इस तरह का क्वेश्चन है तो जस्ट आपको ट्रिक लगा देना है, जो भी दिया हुआ है, ठीक है, उसका जस्ट उल्टा हो जाएगा, रेसिप्रोकल हो जाएगा, तो सेवन बाई थ्री हो जाएगा, ठीक है। कैसे, क्योंकि एक मिनट में देखिए, एक मिनट में थ्री बाई सेवन पार्ट को फिल हो रहा है, तो पूरे पात्र को फिल होने में कितना टाइम लग जाएगा, ये लग जाएगा one upon three by seven, जो कि क्या हो जाएगा सेवन बाई थ्री। अगर आपको टाइम बचाना हो तो जस्ट इसका उल्टा कर दीजिएगा। तो यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं हम लोग। देखिए इस तरह के दो क्वेश्चन हैं आज की जो पीडीएफ है, इस तरह के दो क्वेश्चन हैं। इस वाले क्वेश्चन को मैं आपको बता दूंगी, इसके बाद का जो क्वेश्चन होगा उसको आपको कमेंट सेक्शन में उसका आंसर आपको करना होगा, ठीक है। तो क्वेश्चन क्या कह रहा है, सिंपल सा है, फॉर्मूले पे बेस्ड है। क्वेश्चन कह रहा है कि थर्टी सिक्स व्यक्ति यानी कि छत्तीस व्यक्ति एक कार्य को अट्ठारह दिन में पूरा करते हैं, ठीक है। छत्तीस व्यक्ति एक कार्य को अट्ठारह दिन में पूरा कर सकते हैं, तो सत्ताईस व्यक्ति उसी कार्य को कितने दिन में पूरा करेंगे। अगर आपने maths की प्रैक्टिस की हो तो आपको पता है, बहुत ही सिंपल सा ये क्वेश्चन है, ठीक है। क्वेश्चन क्या कह रहा है कि थर्टी सिक्स व्यक्ति एक कार्य को अट्ठारह दिन में पूरा कर सकते हैं, तो सत्ताईस व्यक्ति उसी कार्य को कितने दिन में पूरा करेंगे, ठीक है। तो सिंपल सा फॉर्मूला आपको एक याद कर लेना है, ये है formula M one D one is equal to M two D two, ठीक है, एम टू डी टू। इसमें से क्या है, देखिए एम वन यहाँ पे हमारा है थर्टी सिक्स व्यक्ति, ठीक है, डी वन क्या है यहाँ पे, कितने दिन है, एम मतलब मैन यानी आदमी, यानी कि व्यक्ति कितने हैं थर्टी सिक्स, डेज कितना हो रहा है, दिन कितने हो रहे हैं अट्ठारह दिन, एम टू कितना है यानी कि सत्ताईस व्यक्ति है। आपको ये पता करना है, डी टू पता करना है, ठीक है। तो सिंपल सा है ये, M one D one is equal to M two D two, ठीक है। सारी वैल्यू आपको फिल कर देनी है यहाँ पे, तो यहाँ हो जाएगा thirty six into eighteen is equal to, ये अट्ठारह है, एम टू कितना दे रखा है ट्वेंटी सेवन और मल्टीप्लाई डी टू को एक्स मान लीजिए, ठीक है। फिर हमें सॉल्व कर लेना है, तो थर्टी सिक्स इंटू एटीन ये मल्टीप्लाई करेंगे हम लोग, ठीक है। यहाँ पे आ जाएगा थर्टी सिक्स इंटू एटीन, फिर ये नीचे आ जाएगा डिवाइड, ये हो जाएगा ट्वेंटी सेवन और हमें यहाँ पे एक्स की वैल्यू पता चल जाएगी, ठीक है। तो हम लोग कट पीट करेंगे और आंसर हमारा आ जाएगा, ठीक है। जैसे हम लोग यहाँ कट करते हैं, यहाँ हो जाएगा थ्री, यहाँ हो जाएगा टू, थ्री वन ज़ा थ्री, ट्वेल्व, और ट्वेल्व को टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो ट्वेंटी फोर, ठीक है। ट्वेंटी फोर हो जाएगा हमारा करेक्ट आंसर। सिंपल सा था, thirty six into eighteen is equal to twenty seven into x, ठीक है, क्योंकि हमें दिन नहीं पता था। तो थर्टी सिक्स इंटू एटीन यही रह जाएगा और ये ट्वेंटी फोर यहाँ आ जाएगा नीचे, twenty, I think twenty seven, हाँ ट्वेंटी सेवन, और यहाँ पे हमें वैल्यू पता चल जाएगी, ठीक है। ट्वेंटी फोर हो जाएगा हमारा करेक्ट आंसर। देखिए वीडियो आपके लिए हेल्पफुल हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और इसको शेयर भी ज़रूर करिएगा। इसी तरह का सेम क्वेश्चन है, सेम टू सेम क्वेश्चन है। यदि चार व्यक्ति किसी कार्य को तीन दिन में करते हैं तो तीन व्यक्ति उसी कार्य को कितने दिनों में करेंगे। चार ऑप्शन आपके सामने दे रखा है, वही फॉर्मूला होगा, M one D one is equal to M two D two. इसको आपको करना है और इसका आंसर आपको कमेंट सेक्शन में देना है, ठीक है। सिंपल सा क्वेश्चन है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम लोग आते हैं। क्वेश्चन है आपके सामने, ये क्वेश्चन भी बहुत ही ज़्यादा ईजी है। लिखा है एक पंखे को बारह सौ रुपये में बेचकर संजय दो सौ रुपये की हानि करता है, ठीक है। क्या करता है, हानि करता है। ध्यान से देखिए क्वेश्चन, एक पंखे को बारह सौ रुपये में बेचकर संजय दो सौ रुपये की हानि करता है, कितने में बेचने पर उसे दस प्रतिशत का लाभ होगा, ठीक है। चार ऑप्शन आपके सामने दे रखा है। देखिए सबसे पहले आपको इस इसमें जो है बेच करना, ठीक है, बेचना दे रखा है, यानी कि यहाँ पे जो है आपका क्रय मूल्य पहले आपको निकालना है, ठीक है, कितने में उसने ख़रीदा था। तो ख़रीदने के लिए पहली बात तो उसने जो है दो सौ रुपये की हानि ली है और उसने बारह सौ में बेचा है, तो इसका जो क्रय मूल्य हो जाएगा, ठीक है, कॉस्ट प्राइस, वो हो जाएगा बारह सौ, कितनी थी, बारह सौ प्लस दो सौ, ठीक है, यानी कि चौदह सौ।
ठीक है। ये हमें क्या निकला है, क्रय मूल्य निकल के आ गया है। अब आपसे क्वेश्चन में पूछ रहा है कि कितने में बेचने पर उसे दस प्रतिशत का लाभ होगा, क्योंकि हमको यहाँ पे क्रय मूल्य पता चल गया, याद रखिएगा ये है चौदह सौ, बारह सौ में दो सौ को ऐड किया तो ये आ जाएगा हमारा चौदह सौ, ठीक है। अब आगे क्या पूछ रहा है कि हमें कितने में बेचने पे उसे दस प्रतिशत का लाभ होगा। तो दस प्रतिशत का लाभ लेने के लिए जो फॉर्मूला होगा हमारा ये हो जाएगा क्रय मूल्य, जो कि हमारा यहाँ पे मैं सिंपल से लिख रही हूँ, क्रय लिख दे रही हूँ शॉर्ट फॉर्म में, इंटू यहाँ पे हंड्रेड लिखते हैं और कितना प्रतिशत हमको जो है लाभ होना चाहिए वो यहाँ पे लिखना है दस प्रतिशत और अपॉन हंड्रेड होता है, ये फॉर्मूला होता है, ठीक है। तो ये हो जाएगा क्रय मूल्य इंटू हंड्रेड प्लस यहाँ पे ten percent upon ten upon hundred, तो जाएगा फोर्टीन हंड्रेड इंटू प्लस किया तो एक सौ दस अपॉन हंड्रेड, ठीक है। तो इसके बाद हम अपना यहाँ पे ये इससे कैंसिल हुआ, उसके बाद ये इससे कैंसिल हुआ और फिर हम लोग मल्टीप्लाई करेंगे तो पंद्रह सौ चालीस, तो यानी कि हमको पंद्रह सौ चालीस रुपये में उसको बेचने पर उसको दस प्रतिशत का लाभ होगा, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर। सिंपल सा क्वेश्चन था, ये वाला और भी सिंपल है। क्वेश्चन क्या रहा है, यदि दस पुस्तकों का विक्रय मूल्य बारह पुस्तकों के क्रय मूल्य के बराबर है तो लाभ प्रतिशत कितना होगा। बहुत ही ज़्यादा इजी क्वेश्चन है, बहुत ही। यदि दस पुस्तकों का विक्रय मूल्य बारह पुस्तकों के क्रय मूल्य के बराबर है तो लाभ प्रतिशत कितना होगा, ठीक है। तो मान लेते हैं कि एक पुस्तक का क्रय मूल्य एक रुपये है, one book is equal to one rupees, ठीक है, one book is equal to one rupees, तो ten book is equal to ten rupees, ठीक है। तो यानी कि जब दस पुस्तकों को बेचा गया, लिखा है दस पुस्तकों को विक्रय मूल्य बारह पुस्तकों के क्रय मूल्य के बराबर है, ठीक है। यदि दस पुस्तकों का विक्रय मूल्य बारह पुस्तकों के क्रय मूल्य के बराबर है तो दस पुस्तक बेचने पर उसे दो रुपये का प्रॉफिट हो रहा है ना, क्योंकि एक बुक एक रुपये की है तो दस बुक जो है वो बारह रुपये में बेच रहा है तो उसे दो बुक का प्रॉफिट हुआ, यानी कि दो रुपये का उसको फ़ायदा हुआ, ठीक है। तो इसके बाद आपको क्या निकालना है, दो रुपये का जब लाभ हुआ है तो आपको लाभ प्रतिशत निकालना है। तो लाभ प्रतिशत क्या होता है, जितने का लाभ हुआ है वो, ठीक है, और कितनी बुक है वो इंटू हंड्रेड, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपका ट्वेंटी परसेंट। सिंपल सा क्वेश्चन था, देखिए मैं फिर से बता देती हूँ। देखिए एक दस पुस्तकों का विक्रय मूल्य पर बारह पुस्तकों के क्रय मूल्य के बराबर है, यानी कि एक बुक जो है एक रुपये के, एक बुक जो है एक रुपये में है तो दस बुक जो है दस रुपये में होगी, ठीक है। उसे, उसे और दस को बेच रहा है तो बारह पुस्तकों का क्रय मूल्य मिल रहा है, यानी कि दस पुस्तकों को बेचा तो दो रुपये का प्रॉफिट हुआ। और प्रॉफिट परसेंटेज निकालने के लिए हम लोग का फॉर्मूला होता है प्रॉफिट अपॉन कितनी बुक है, ठीक है, मतलब कितनी बुक, दस बुक की जो प्राइस वो, और यहाँ पे हंड्रेड, तो ये हो जाएगा आपका ट्वेंटी परसेंट, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि राजदीप अस्सी हज़ार रुपये में एक मोटरसाइकिल खरीद कर उसे साठ हज़ार में बेचता है तो उसका हानि प्रतिशत क्या होगा? बहुत ही ज़्यादा इजी क्वेश्चन है ये। क्वेश्चन क्या कह रहा है, राजदीप है वो अस्सी हज़ार रुपये में एक मोटरसाइकिल को खरीद कर उसे साठ हज़ार में बेचता है तो उसका हानि प्रतिशत क्या होगा? फॉर्मूला आप लोग याद कर लीजिए, हानि प्रतिशत यानी कि लॉस, लॉस परसेंटेज कैसे निकालते हैं, क्रय मूल्य, क्रय मूल्य माइनस विक्रय मूल्य, ठीक है, विक्रय मूल्य अपॉन यहाँ पे क्रय मूल्य, ठीक है। सिंपल सा फिर से फॉर्मूला लिख लेते हैं, परसेंटेज हानि प्रतिशत निकालने के लिए है ये, ये हो जाएगा अस्सी हज़ार माइनस साठ हज़ार, एक सेकेंड जगह नहीं है, अस्सी हज़ार में से हम लोग, अस्सी हज़ार में से हम लोग साठ हज़ार माइनस कर देंगे अपॉन अस्सी हज़ार, ठीक है। इसको हम लोग सॉल्व करेंगे और यहाँ पे फिर हंड्रेड से मल्टीप्लाई, तो ये आ जाएगा हमारा ट्वेंटी फाइव परसेंट, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा करेक्ट आंसर। सिंपल था, अस्सी हज़ार में से क्रय में से विक्रय मूल्य को माइनस करके अपॉन क्रय मूल्य इंटू हंड्रेड, ठीक है। इसी तरह सेम क्वेश्चन है कि बीस पुस्तकें बेचने पर राजेश को चार पुस्तकों के विक्रय मूल्य के बराबर लाभ होता है, उसका लाभ प्रतिशत क्या होगा? क्वेश्चन फिर से पढ़िए। क्वेश्चन कह रहा है बीस पुस्तकें बेचने पर राजेश को चार पुस्तकों के विक्रय मूल्य के बराबर लाभ होता है, उसका लाभ प्रतिशत कितना होगा? चार ऑप्शन आपके सामने दिया हुआ है। देखिए बीस बुक को, बीस बुकों का यानी कि बीस पुस्तकों का क्रय मूल्य जो है ये सोलह पुस्तकों के विक्रय मूल्य से बराबर है, ठीक है। क्वेश्चन में दे रहा है, ठीक है। क्वेश्चन क्या कह रहा है कि बीस पुस्तकों का क्रय मूल्य, ठीक है, बीस पुस्तकों का क्रय मूल्य जो है सोलह पुस्तकों के विक्रय मूल्य के बराबर है। यहाँ बी मतलब बुक लिख दे रही हूँ, ठीक है। तो लाभ प्रतिशत यानी कि प्रॉफिट परसेंटेज कितना होगा, तो यानी कि बीस माइनस सोलह अपॉन सोलह इंटू हंड्रेड, ठीक है। यहाँ पे लिख देती हूँ बीस माइनस सोलह अपॉन सिक्सटीन इंटू हंड्रेड, ठीक है। इसको हम लोग सॉल्व करेंगे तो यहाँ पर आएगा four upon sixteen into hundred और इसको जब हम लोग सॉल्व करेंगे तो हमारा आ जाएगा ट्वेंटी फाइव परसेंट, ठीक है। ट्वेंटी फाइव परसेंट यही हमारा आंसर जो कि ऑप्शन नंबर सी में है। तो यहाँ पे हमने maths के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को डिस्कस किया। जो क्वेश्चन मैंने पूछा है उसको आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। Thank you.